Good morning students, how are you students. आज जो है हम लेसन नंबर जो है वो नाइन करेंगे, क्योंकि जो लेसन नंबर एट है वो हमारे अब सिलेबस के अंदर नहीं है। विनिर्माण उद्योग वो अब सिलेबस से जो है वो कट हो चुका है। तो बच्चों हम जो है वो थर्ड लेस नाइन्थ लेसन जो है वो स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका नाम है भारत के संदर्भ में नियोजन और सतत पोषणीय विकास। ये जो है लेसन नंबर हमारा नाइन है जो हम आज करने जा रहे हैं। बच्चों इसके अंदर जो है हम बात करते हैं सबसे पहले नियोजन की। ये वर्ड जो है, ये शब्द जो है वो आप लोगों के लिए नया नहीं है। ये शब्द जो है हम यूज़ भी करते रहते हैं और इसका अर्थ भी हमें पता है, क्योंकि हम अपने डेली लाइफ के अंदर जो है ना कोई ना कोई अपना प्लानिंग बनाते रहते हैं और उस प्लानिंग के अकॉर्डिंग जो हम अपना वो कार्य करते हैं। तो यह जो नियोजन है, जो इसको हम एक तरह से प्लानिंग या योजना भी बोल सकते हैं कि ये जब भी हम कोई प्लान बनाते हैं तो उसको स्टेप बाय स्टेप जो है हम उसको पूरा करते हैं। बच्चों यहाँ पर भारत की जो अर्थव्यवस्था है उसको सुधारने के लिए जो है भारत सरकार समय समय के ऊपर जो है कुछ प्लानिंग करती है, कुछ योजनाएँ लेकर आती है, कुछ नियोजन एक का जो है ना लेखा जोखा तैयार करती है, फिर उसी के अकॉर्डिंग जो है ना वो प्लानिंग जो है वो पूरी की जाती है। और इसका जो मुख्य उद्देश्य जो है वो यही है कि इसमें मानव का विकास और भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो मजबूत हो सके। इसी के अंतर्गत जो है यह योजनाएँ जो है वो बनाई जाती है। हम बात करते हैं जैसे कि भारत के अंदर जो नियोजन परिप्रेक्ष्य का अवलोकन कि कैसे जो है ना भारत के अंदर जो है ना नियोजन का जो कार्य किया जाता है। यहाँ पर ये कहता है कि भारत में केंद्रीकृत नियोजन है और नियोजन का कार्य भारत में योजना आयोग को सौंपा गया है। यह एक वैधानिक संस्था है जिसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री है तथा इसके एक उप सभापति तथा सदस्य है। देश में नियोजन मुख्य रूप से पंचवर्षीय योजनाओं के माध्यम से किया जाता है। जो बच्चों पंचवर्षीय योजनाएँ हैं उसके माध्यम से जो है ना ये योजनाएँ जो है वो चलाई जाती है। बात करते हैं हम इस योजना की, तो कहता है कि उन्नीस सौ इक्यावन में ये है पंचवर्षीय योजना जो है ना वो आरंभ हुई थी। स्टार्टिंग के अंदर इसको जो ना पंचवर्षीय योजनाओं के नाम से जाना जाता था, लेकिन अब जो है इसको योजना आयोग का नाम जो वो दिया गया है। यह उन्नीस सौ पचास सॉरी उन्नीस सौ इक्यावन बावन से उन्नीस सौ पचपन छप्पन तक चली। द्वितीय तथा तृतीय पंचवर्षीय योजनाओं के समय अवधि क्रमशः उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन से उन्नीस सौ साठ इकसठ और इकसठ बासठ से पैंसठ छियासठ तक रही।
उन्नीस के दशक के मध्य में लगातार दो सूखों और उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान के साथ युद्ध के कारण उन्नीस सौ छियासठ, सतासठ और अड़सठ, उनहत्तर में योजना अवकाश लेना पड़ा, क्योंकि उस टाइम जो है ना युद्ध के समय भारत ने जो ना ये योजना जो स्कीम थी वो बंद कर दी थी एक टाइम के लिए। इस अवधि में वार्षिक योजनाएँ लागू रही जिन्हें रोलिंग प्लान भी कहा गया। चतुर्थ चतुर्थ पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ उन्यासी सत्तर उनहत्तर सत्तर में, में आरंभ हुई और उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर तक चली। इसके बाद पंचवर्षीय योजनाओं आरंभ उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर से आरंभ हुई, परंतु तत्कालीन सरकार ने एक वर्ष पहले अर्थात उन्नीस सौ सत्तर अठहत्तर में यह समाप्त कर दिया। छठी पंचवर्षीय योजना 1960 में लागू हुई और सातवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ नब्बे के बीच रही। एक बार फिर राजनीतिक अस्थिरता और उदारीकरण की नीति की शुरुआत के कारण आठवीं पंचवर्षीय योजना देरी से आरंभ हुई। यह योजना उन्नीस सौ बानवे से सत्तानवे के बीच की अवधि तय की। नौवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ सतानवे से 2002 तक लागू रही। दसवीं पंचवर्षीय योजना 2002 से आरंभ हुई और अब भी चल रही है। यह इकतीस तीन दो हज़ार सात को समाप्त होगी। इस प्रकार बच्चों ये लगातार जो ना हर पाँच साल बाद में जो है ये पंचवर्षीय योजनाएँ जो है वो चली आ रही है। अब हम बात करते हैं कि जो योजना है उसको किस प्रकार से जो है वो लागू किया जाता है। यहाँ पर कहता है कि जो नियोजन है, योजना है, प्लानिंग है, वो जो दो भागों में यहाँ पर उसने डिवाइड किया है। पहले है खंडीय नियोजन और दूसरी है प्रादेशिक नियोजन। खंडीय नियोजन का अर्थ है अर्थव्यवस्था के विभिन्न सेक्टर जैसे कृषि, सिंचाई, विनिर्माण, ऊर्जा निर्माण, परिवहन, संचार, सामाजिक अवसंरचना और सेवाओं के विकास के लिए कार्यक्रम बनाना और उनको लागू करना, इसको बोलेंगे हम खंडीय नियोजन। यानी कि किसी एक क्षेत्र के अंदर कोई भी हम जो ना एक हम टॉपिक उठाएँगे, एक चीज़ लेंगे, जैसे चाहे वो कृषि ले लो, चाहे वो सिंचाई ले लो या विनिर्माण, ऊर्जा, उस एक ही एलिमेंट के ऊपर जो है हम इन्वेस्टमेंट करेंगे, उसी को आगे बढ़ाने के लिए जो है हम प्लानिंग करते हैं, उसको बोलेंगे हम खंडीय नियोजन। उसके बाद किसी भी देश में सभी क्षेत्रों में एक समान आर्थिक विकास नहीं हुआ।
कुछ क्षेत्र बहुत अधिक विकसित हैं तो कुछ पिछड़े हुए हैं। विकास का यह असमान प्रतिरूप सुनिश्चित करता है एक नियोजक एक स्थानिक परिप्रेक्ष्य अपनाए तथा विकास में प्रादेशिक असंतुलन कम करने के लिए योजना बनाए। इस प्रकार के नियोजन को प्रादेशिक नियोजन कहा जाता है। बच्चों, इसमें क्या होता है कि मान लो कि पूरे देश के अंदर जो है हम ये बात बिल्कुल अच्छे से जानते हैं कि यहाँ पर जो है जो विकास हो रहा है वो इक्वल नहीं हो रहा। कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जो आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से वो पिछड़े हुए हैं, तो उनको आगे बढ़ाने के लिए उस क्षेत्र पर जो स्पेशल जो है वो इन्वेस्टमेंट किया जाता है उसमें, तो इसको जो हम प्रादेशिक नियोजन बोलते हैं। जैसे एक एग्जांपल है कि हरियाणा के अंदर जो मेवात जो डिस्ट्रिक्ट है वो काफ़ी पिछड़ा हुआ डिस्ट्रिक्ट है हरियाणा के अंदर, तो उसको बाकी जो डिस्ट्रिक्ट है, ज़िले हैं, उनके बराबर लाने के लिए उसको जो स्पेशल जो एक अलग से क्षेत्र बनाया गया है, उसके लिए अलग से प्लानिंग की जाती है ताकि वो क्षेत्र जो है ना वो विकसित हो सके। अगर हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड जो था वो पहले उत्तर प्रदेश का ही जो पार्ट था, लेकिन वो पार्ट जो था वो बाकी जो उत्तर प्रदेश है उससे पिछड़ा हुआ था। तो क्या किया गया, उस पार्ट को जो है ना वो एक अलग नया राज्य बनाकर जो है ना उसमें स्पेशल जो है योजनाएँ चलाई गई उस क्षेत्र के लिए, ताकि वो बाकी राज्यों के जैसे ही वो अपने आप को विकसित कर सके। तो इस प्रकार जो है ना खंडीय नियोजन और प्रादेशिक नियोजन के अंदर जो है ये विभिन्नता पाई जाती है। लक्ष्य क्षेत्र नियोजन, जो क्षेत्र आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं उन क्षेत्रों में नियोजन प्रक्रम को विशेष ध्यान देना चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं कि एक क्षेत्र का आर्थिक विकास उसके संसाधनों पर आधारित होता है। संसाधन की वहाँ मिलने वाले जो संसाधन है उनके ऊपर जो है ये आधारित होता है। लेकिन कभी-कभी संसाधनों से भरपूर क्षेत्र भी पिछड़े रह जाते हैं, जैसे कि उड़ीसा है, झारखंड है, वहाँ प्राकृतिक जो हमारे खनिज संसाधन है वो बहुत ज़्यादा मिलते हैं, लेकिन वो काफ़ी पिछड़े हुए राज्य हैं। आर्थिक विकास के लिए संसाधनों के साथ साथ तकनीकी और निवेश की आवश्यकता होती है। लगभग डेढ़ दशक के नियोजन अनुभवों से यह महसूस किया गया कि आर्थिक विकास में क्षेत्रीय असंतुलन प्रबलित हो रहा था। क्षेत्रीय एवं सामाजिक विषमताओं को प्रबलता को काबू में रखने के क्रम में योजना आयोग ने लक्ष्य क्षेत्र तथा लक्ष्य समूह योजना उपागमों को प्रस्तुत किया है। लक्ष्य क्षेत्र की ओर अंकित कार्यक्रमों के कुछ उदाहरणों में कमान नियंत्रण क्षेत्र विकास कार्यक्रम जैसे सूखाग्रस्त क्षेत्र विकास कार्यक्रम, पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम के साथ ही लघु कृषक विकास संस्था, सीमांत किसान विकास संस्था आदि कुछ लक्ष्य समूह कार्यक्रम के उदाहरण है। तो बच्चों यहाँ पर कहता है कि हम देख सकते हैं कि कुछ ऐसे क्षेत्र हैं भारत के अंदर जो काफ़ी सूखा प्रभावित क्षेत्र है। सूखा प्रभावित क्षेत्र तो वहाँ पर जो सबसे पहले हम क्या पहुँचाएँगे, वहाँ पर जल की जो जो जल संसाधन है वो वहाँ पर परिपूर्ण करेंगे ताकि लोग जो है वहाँ पर उस जल की सहायता से, से जो है ना वो अपने आप को जो सूखा प्रभावित क्षेत्र है उसको कम कर सकें। पर्वतीय क्षेत्र भी जो है ना इसके अंदर आ जाते हैं क्योंकि पर्वतीय भागों के अंदर जो है आर्थिक जो क्रियाएँ हैं, आर्थिक गतिविधियाँ हैं वो काफ़ी कम होती है और वो उन लोगों तक पहुंचना भी जो काफ़ी मुश्किल हो जाता है, तो उसके लिए जो स्पेशल जो है ना वो ट्रीट उनको किया जाता है। आठवीं पंचवर्षीय योजना में पर्वतीय क्षेत्रों तथा उत्तर पूर्वी राज्यों, जनजाति एवं पिछड़े क्षेत्रों में अवसंरचना को विकसित करने के लिए विशिष्ट क्षेत्र योजना को तैयार किया गया है। सबसे पहले यहाँ तैयार किया गया है पर्वतीय क्षेत्रीय विकास कार्यक्रम। पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम को पांचवीं पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया। इसके अंतर्गत उत्तर प्रदेश के सारे पर्वतीय जिले, वर्तमान उत्तराखंड, मिकिर पहाड़ियाँ, असम के उत्तरी कछार की पहाड़ियाँ, पश्चिम बंगाल की दार्जिलिंग जिला और तमिलनाडु के नीलगिरी आदि को मिलाकर कुल पंद्रह जिले शामिल हैं जो कि पर्वतीय क्षेत्रों के अंदर आते हैं। उन्नीस सौ इक्यासी में पिछड़े क्षेत्रों पर राष्ट्रीय समिति ने उन सभी पर्वतीय क्षेत्रों को पिछड़े पर्वतीय क्षेत्रों में शामिल करने की सिफारिश की जिनकी ऊंचाई 600 मीटर से अधिक है और उनमें जनजातीय उपयोजना लागू नहीं है। तो वो पूरा क्षेत्र जो है ना वो पर्वतीय क्षेत्र के अंदर अंतर्गत जो है वो आते हैं। अब हम बात करते हैं कि जो पहाड़ी जो क्षेत्र है उनके लिए क्या सुझाव दिए गए हैं जहाँ पर उनका विकास हो सके। तो सबसे पहले कहते हैं कि सभी लोग लाभान्वित हो, केवल प्रभावशाली व्यक्ति ही नहीं। इसमें कहता है कि कई बार हम देखते हैं कि जिन क्षेत्रों के अंदर जो प्रभावशाली व्यक्ति होते हैं उनको ज़्यादा बेनिफिट मिल जाता है और जो गरीब या फिर जो प्रभावशाली व्यक्ति नहीं है उनको उन योजनाओं को जब ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिल पाता।
स्थानीय संसाधनों और प्रतिभाओं का विकास, जीविका निर्वाह, अर्थव्यवस्था को निवेश उन्मुखी बनाना। कहता है कि वहाँ के जो लोग हैं वो मोस्टली जीविका निर्वाह, कि जीवन निर्वाह करने के लिए ही जो है वो आर्थिक क्रिया करते हैं, लेकिन उसके अंदर इतना इन्वेस्टमेंट करें कि जिनका जीवन निर्वाह भी हो सके और वो अपनी इनकम भी बढ़ा सके। अंत प्रादेशिक व्यापार में पिछड़े क्षेत्रों का शोषण ना हो। पिछड़े क्षेत्रों का, क्षेत्रों की बाजार व्यवस्था में सुधार करके श्रमिकों को लाभ पहुंचाना, परिस्थितिकी संतुलन बनाए रखना, ये है हमारे जो छः कार्यक्रम जिसके अंतर्गत जो है पहाड़ी पहाड़ी क्षेत्रों का जो विकास करना है। पहाड़ी क्षेत्र के विकास के विस्तृत योजनाएँ इनके स्थलाकृति, परिस्थितीय, सामाजिकीय तथा आर्थिक दशाओं को ध्यान में रखकर बनाई गई। ये कार्यक्रम पहाड़ी क्षेत्रों में बागवानी का विकास, रोपण कृषि, पशुपालन, मुर्गी पालन, वानिकी, लघु तथा ग्रामीण उद्योगों का विकास करने के लिए स्थानीय संस्थानों का उपयोग में लाने के उद्देश्य से ही बनाए गए हैं। तो बच्चों यहाँ पर ये कहता है कि जो पर्वतीय क्षेत्र है उनके लिए ऐसा विकास करना ताकि वो अपनी अर्थव्यवस्था को जो है वो मजबूत कर सके और जो आ, उनकी जो आर्थिक क्रिया जो सिर्फ जीवन निर्वाह के ऊपर ही डिपेंडेंट है उसको जो है उसमें डेवलपमेंट करना, उनको और ज़्यादा विकसित करना ताकि वो अपने जीवन निर्वाह के साथ साथ जो है वो अपनी आर्थिक जो आय है उसको भी बढ़ा सकें। अब हम बात करते हैं सूखा संभावित क्षेत्र विकास कार्यक्रम। इस कार्यक्रम की शुरुआत चौथी पंचवर्षीय योजना में हुई। इसका उद्देश्य सूखा संभावित क्षेत्रों में लोगों को रोजगार उपलब्ध करवाना। जो सूखा क्षेत्र है वहाँ पर क्या करना है, लोगों को रोजगार उपलब्ध करवाना और सूखे के प्रभाव को कम करने के लिए उत्पादन के साधनों को विकसित करना। कहता है कि जो सूखे का जो प्रभाव उसको कम करना है जिसका मेन मोटिव है। पांचवी पंचवर्षीय योजना में इसके कार्य क्षेत्र को और विस्तृत किया गया। प्रारंभ में यह कार्यक्रम के अंतर्गत सिविल निर्माण कार्यों पर बल दिया गया, जिनमें अधिक श्रमिकों की आवश्यकता होती है, परंतु बाद में सिंचाई परियोजना, भूमि विकास कार्यक्रम, वनीकरण, चरगाह विकास, आधारभूत ग्रामीण अवसंरचना जैसे विद्युत, सड़कों, बाजार, ऋण सुविधा और सेवाओं पर जोर दिया गया। पिछड़े क्षेत्रों के विकास के राष्ट्रीय समिति ने कार्यक्रम का कार्यान्वयन समीक्षा की, जिसमें यह पता जिसमें यह पाया गया कि कार्यक्रम मुख्यतः कृषि तथा उसके संबद्ध सेक्टरों के विकास तक ही सीमित है। पर्यावरणीय संतुलन पुनर्स्थापन इसके विशेष बल दिया गया। जनसंख्या वृद्धि के कारण लोग कृषि के लिए सीमित भूमि पर उपयोग करने के लिए बाध्य हैं, जिससे पारिस्थितिकी निम्नीकरण हो रहा है। अतः सूखा संभावित क्षेत्र के वैकल्पिक रोजगार अवसर पैदा करने की आवश्यकता है। इन क्षेत्रों का विकास करने के लिए अन्य रणनीतियों में सूक्ष्म स्तर पर सीमांत जल संभर विकास कार्यक्रम अपनाना शामिल है। ये वाटर साइड जो है मैनेजमेंट का जो है वो कार्यक्रम है, इसको जो शामिल किया गया है। सूखा संभावित क्षेत्रों के विकास की रणनीति में जल, मिट्टी, पौधा, मानव और पशु जनसंख्या के बीच पारिस्थितिकी संतुलन पुनर्स्थापन के मुख्य रूप से ध्यान में जो वो रखा गया। बच्चों यहाँ पर ये कहता है कि जो सूखा संभावित क्षेत्र है उन क्षेत्रों के अंदर कि ताकि वो सूखा संभावित क्षेत्र है वहाँ सूखा पड़ता है, बारिश नहीं हो पाती, तो बारिश नहीं होगी तो वहाँ जल संसाधन कम हो जाएगा। जल संसाधन कम होगा तो वहाँ पर क्या होगा कि वो लोग जो है ना वहाँ पर आ, उस क्षेत्र को जो छोड़ने के लिए वो मजबूर हो जाते हैं, वहाँ कोई आर्थिक क्रिया नहीं कर पाते, वहाँ जो है अपने जो विकास है वो नहीं कर पाते। तो ये कहता है कि जो सूखा संभावित क्षेत्र है वहाँ पर विकास की ऐसी रणनीति, ऐसी जो ना एक प्लानिंग की जाए जहाँ जल, मिट्टी, पौधा, मानव तथा पशु जनसंख्या के बीच में एक पारिस्थितिकी संतुलन जो है वो बन सके। उन्नीस सौ सतासठ में योजना आयोग ने देश में 67 जिलों की पहचान सूखा संभावित जिलों के रूप में दी। उन्नीस सौ बहत्तर में सिंचाई आयोग ने 30 प्रतिशत सिंचित क्षेत्र का मापदंड लेकर सूखा संभावित क्षेत्रों की परिसीमन किया। अब बात करते हैं हम कि भारत के अंदर कौन कौन से क्षेत्र है जहाँ पर सूखा संभावित क्षेत्र के अंदर जो है वो आते हैं। इसमें राजस्थान तो है ही, अंडरस्टूड है कि राजस्थान के अंदर जो है बारिश बहुत कम होती है, ये इसका काफ़ी सूखा जो है प्रभावित क्षेत्र है। गुजरात है, पश्चिमी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र का मराठवाड़ा क्षेत्र, आंध्र प्रदेश के रायलसीमा और तेलंगाना पठार, कर्नाटक पठार और तमिलनाडु की उच्च भूमि तथा आंतरिक भाग के शुष्क तथा अशुष्क भागों में फैले हैं। इसके साथ ही पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान के सूखा संभावी सूखा प्रभावित क्षेत्र सिंचाई के प्रसार के कारण सूखे से बच जाते हैं। कहता है कि यहाँ सिंचाई की व्यवस्था है तो जिसकी वजह से जो है ना इससे वो बचाव कर जाते हैं, लेकिन अदरवाइज जो है ना भारत के अंदर एक बहुत बड़ा भूभाग है जो सूखे की गिरफ्त के अंदर आ जाता है। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट जो टॉपिक होगा उसके अंदर हम जो केस अध्ययन करेंगे, एक एक तो कार्यक्रम, एक तो अध्ययन होगा हमारा पहाड़ी क्षेत्र का, दूसरा होगा हमारा जो सूखा संभावित क्षेत्र है उसके बारे में। तो ये जो कंसेप्ट है वो हम नेक्स्ट जो हमारी जो वीडियो होगी उसके अंदर होगा। Thank you friends, have a nice day.